हेलो एड वेलकम फ्रेंड मैं नामे जावेद आप देख रहा है हेलफुल लास्ट यूट्यूब चैनल दोस्तों ट्रेनों में तो आपने बहुत बार ट्रवेल किया होगा लेकिन ऐसे में ट्रेन टिकट बुकिंग के टाइम आप कन्फ्यूज होते होंगे कि ट्रेन में सबसे अच्छी सीट कौन सी होती है सबसे अच्छी बर्थ कौन सी होती है क्या लोर होती है क्या मिडल क्या अपर जोस्तों इसी के बारे में आज हम बात करने वाले तो ये वीड़ियो लास्ट ज़रूर देखिऴगा की बात लोग विंड़ो पर बैठना पसंद करेंगे तो शताबदी के लिए तो बेस्ट सीट हो गई विंड़ो वाली क्योंकि विंड़ो सीट पर बैठेंगे और बाहर के नजारे देखेंगे अब बात आती है जर्नल कोच की तो जन्लकुँच में सीट सेलेक्शन वाली कोई ऐसी सेलेक्षन गाथ पूंता है दोस्तों बात करते हैं सिलीपर कोच या फिर एसी कूच की तुसलीपर?」 उब तरह की सीटे आपको नज़र आएगी लोवर बिडल अपर और साइड लोवर और साइड अपड तो ऐसे में यहाँ पर सवाल आता है कि क्या आप अकेले ट्रेवल कर रहें अगर अकेले ट्रेवल कर रहें तो best seat होती है side upper वाली side upper वाली best seat होती है रात में आराम से सो सकते हैं और दिन में आराम से side में बैट करके आप बाहर का नजारा ले सकते हैं कोई भी disturb करने वाला नहीं होता है उस सिंगल सीट के उपर और अगर आप दो लोग ट्रेवल कर रहे हैं तो भी बेस्ट होगी साइड अपर और साइड लोवर सीट ये दोनों सीटे काफी ज़दा बेस्ट होंगी अगर आप दो लोग ट्रेवल कर रहे हैं क्योंकि वहाँ पर आमने सामने दो लोग बैट करके बाते भी कर सकते हैं और आराम से बाहर का नजारा देख करके मज़े भी ले सकते हैं दोस्तो अगर हम बात कर लें आप फैमिली के साथ बच्चों के साथ ट्रेवल कर रहे हैं या फिर senior citizen के साथ travel कर रहे हैं तो ऐसे में आपको नीचे वाली seat यानि कि lower birth काफी ज़्यादा जरूरी होती है क्योंकि senior citizen और बच्चों में गिरने का खत्रा ज़्यादा होता है इसलिए सबसे best होती है lower seat दोस्तो आज थिंग आपको समझ में आ गया होगा अगर आप single या फिर double या फिर family के साथ travel कर रहे हैं तो सबसे अच्छी seat आपके लिए कौन से होगी दोस्तो ये information कैसे लगी comment box में जरूर बताइएगा अच्छी लगी हो तो वीडियो को like share और चाहँ को subscribe जरूर कर लिएगा मिलते हैं नहीं वीडियो में नहीं information के साथ thank you so much for watching